Hi everyone, welcome back to the channel और गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। हम सब भी ठीक हैं। और आज है ट्यूसडे, तो मॉर्निंग का टाइम है। यहाँ पे मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट। इसके लिए किचन में आ चुकी हूँ। तो सबसे पहले मैंने एक गैस पर रखा है दूध गर्म होने के लिए और दूसरे में मैं बना रही हूँ चाय अपने और इनके लिए, क्योंकि ये भी उठ चुके हैं। और ये मेरा हमारा मतलब फ़र्स्ट चाय ही है। और बच्चों के लिए मैं बनाऊंगी ना दूध, क्योंकि बच्चे मॉर्निंग में दूध ब्रेड वगैरह ही खा करके जाते हैं। उसके बाद फिर मैं इनकी लंच की तैयारी करूँगी। तो आज ना मैं लंच में इनको दे दे रही हूँ नॉर्मल सा बिल्कुल पोहा, जो मीठा पोहा होता है ना, वो मैं इनको बना के दूँगी। साथ में एक एक बिस्किट दे दूँगी। और क्योंकि ना मुझे फटाफट से फिर निकलना है डॉक्टर के यहाँ, इसलिए मैं सारे काम यहाँ पे फटाफट से ही कर रही हूँ। तो चलिए सबसे पहले बच्चों को मैं दूध बिस्किट दे दे रही हूँ और फिर हम लोग एक चाय पी लेंगे। उसके बाद फिर मैं फटाफट से बना लूँगी बच्चों के लिए लंच। और यहाँ पे ना पोहा हमारा बनकर डन होने को है, तो इसे मैं यहीं पे गैस पे ही रख दूँगी और गैस बंद कर दूँगी और थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा ना तब इसको करना है पैक। तो चलिए फटाफट से, जब तक पोहा ठंडा हो रहा है, बच्चे भी इधर रेडी हो रहे हैं और फटाफट से मुझे ढेर सारे काम निपटाने भी हैं। और ये ना मुझे हमेशा ही ध्यान में रहता है कि चलो जब तक बच्चे हैं ना, अगर इनका लंच बन गया हो और मुझे टाइम मिल रहा है तो मैं बहुत सारे जो घर के काम हैं वो मैं कर लेती हूँ। और वो मुझे करना भी अच्छा लगता है कि टाइम से सारा कुछ अच्छे से हो भी जाता है। तो ये चले गए हैं ऑफिस, क्योंकि इनको थोड़ा सा कुछ प्रोडक्ट पोस्ट करना था, तो इसलिए फटाफट से मैं यहाँ पे जो भी है अपना बेड वगैरह क्लीन कर ले रही हूँ। और यहाँ पे देखिए बच्चे रेडी हो रहे हैं और बाबू ना बिल्कुल रेडी हो गया है। तो बस इसको मुझे एक बार नज़र घुमा लेना है कि ये सही से सारा कुछ कर पाया है या नहीं कर पाया है, तो वो मैं यहाँ पे कर लूँगी। और देखिए मैं ना जिस दिन बेडशीट नहीं चेंज करती हूँ ना, उस दिन अच्छे से बेडशीट को इस तरह से झाड़ देती हूँ और फिर अच्छे से इसको मैं सेट कर देती हूँ। और अभी बच्चे नहीं गए हैं ना, तभी टाइम मेरे पास काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि बच्चों का टाइमिंग है अभी वो पौने आठ बजे घर से निकलते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा टाइम मिल जाता है मुझे। तो मैं उतनी देर में ना बहुत सारा जो मेरा पेंडिंग काम होता है तो वो मैं फटाफट से कर लेती हूँ। और घर को ना आप मॉर्निंग में उठने के बाद अगर फटाफट से अरेंज कर लो ना, तो घर देखने में भी साफ़ सुथरा क्लीन लगता है।
तो चलिए ये मेरा बेड सेट हो गया है और अब मैं फटाफट से बाबू को देख लूँगी कि वो क्या है कि वो ना अपने से तैयार हो जाता है, बट ना फिर फिर भी उसको थोड़ा सा नोटिस कर लेना होता है कि कुछ छूट ना जाए। तो देखिए यहाँ पे ना ये रेडी तो हो गया था, बट ना इसने टोपी पहले लगा ली थी और बाल में ऑयल नहीं लगाया है और साथ में ना क्रीम भी इसने नहीं लगाया है। तो चलिए मैं वो यहाँ पे कर दे रही हूँ इसको टोपी उतार के। और यहाँ पे सुनिधि और सोनू ना वो अपने से तैयार हो जाता है। और ये देखिए कैमरा ऑन होने के बाद ना इन लोगों का ना शरारत ऑटोमेटिक चालू हो जाता है। तो ये देखिए आपको डांस करके दिखा रहा है कि पता नहीं इसको डांस आता है या नहीं आता है। तो चलिए यहाँ पे थोड़ा सा मैं बच्चों को रेडी कर दे रही हूँ और सुनिधि की चोटी मुझे बनानी पड़ती है। तो सोनू भी आज जिद कर रही थी कि नहीं मेरी भी आज चोटी बना दो मम्मा, क्योंकि एक साइड का ना उससे बन जा रहा था और दूसरे का वो कर रही थी तो उससे नहीं हो पा रहा था। तो चलिए फटाफट से यहाँ मैं बच्चों को तैयार कर देती हूँ और उसके बाद फिर मुझे भी निकलना है तो मैं भी नहा धो करके तैयार हो जाऊँगी। और अभी ना इनके लिए ब्रेकफास्ट बनानी है, मैं इनको ब्रेकफास्ट करने के बाद ही बनाऊँगी। और बाबू ना जब उसको तैयार करो ना तो वो इतना ज़्यादा मतलब शरारत करता है ना कि आप ही रिजिट हो जाओगे कि चलो जाओ जैसे है वैसे ही रहो जाओ रहो। तो फिर ना मैंने उसको डांटा और फिर मैंने उसको सारा कुछ ओके कर दिया। और ये देखिए कैसे करता है ना, इतना ज़्यादा इसका नौटंकी रहता है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। और ये देखिए सोनू आज मुझसे चोटी करवा रही है, बोल रही थी कि एक साइड का बनता है मुझसे और एक साइड का अच्छे से नहीं बन पाता है। तो चलिए यहाँ पे बच्चे फटाफट से रेडी हो जा रहे हैं और फिर ये चले जाएंगे, उसके बाद फिर मैं अपना जो भी काम है उसमें मैं लग जाऊँगी। और चलिए यहाँ पे जब तक बच्चे रेडी हो गए हैं तब तक यहाँ पे मेरा पोहा भी ठंडा हो गया था। तो फटाफट से मैं बच्चों के लंच बॉक्स में आज डाल रही हूँ मीठा पोहा। और इसकी रेसिपी ना मैंने अपने चैनल में डाली हुई है, आ, अगर आप बोलोगे तो मैं ना लिंक डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो, या फिर आपको ना लिंक मिल जाएगा आई बटन पे, तो आप वहाँ से इसकी रेसिपी देख सकते हो। तो चलिए यहाँ पे डब्बा बच्चों का पैक हो गया है और अब मैं ना फटाफट से काम निपटाऊंगी किचन का, क्योंकि ना जब भी आप समय पे काम करो ना, जब हमारा जब किचन गंदा होता है उसी समय आप फटाफट से क्लीन कर लो तो किचन भी हमारा देखने में साफ़ सुथरा रहता है और करने में अलग से मन बनाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। फटाफट से जो सारे काम हैं वो एक ही साथ निपट जाते हैं, आलस नहीं आता है हमें, दूसरी बार के लिए हमें तैयार नहीं का होना पड़ता है। इस वजह से सारे काम मैं फटाफट से ही कर लूँगी और जिस टाइम के काम है उसी टाइम निपटाने में ही ज़्यादा सुविधा पड़ती है मुझे और ज़्यादा अच्छा भी लगता है, इसलिए मैं फटाफट से सारे काम निपटा लूँगी। और हमेशा ना मैं ये कोशिश करती हूँ कि किचन में ना जब मैं काम करूँ, जब मैं कुकिंग करूँ, जब मेरा काम हो किचन का, मैं उसी टाइम निपटाना ज़्यादा पसंद करती हूँ। कोशिश करती हूँ हमेशा अपने किचन को क्लीन रखने की और अलग से इसकी कोई तैयारियाँ नहीं करनी पड़ती है। बस हमें थोड़ा सा आलस नहीं करना है, फटाफट से जिस टाइम बर्तन वगैरह गंदे होते हैं उसी समय हमें इसे क्लीन कर लेना है। किचन को हमेशा क्लीन रखना है तो हमेशा हमारा किचन हमेशा क्लीन रहेगा। तो चलिए बच्चे यहाँ पे निकल रहे हैं और यहाँ पे ना इनको ब्रेकफास्ट वगैरह करवा के मैं हो गई हूँ रेडी। ये निकल कर बाहर में कर रहे हैं वेट और मुझे यहाँ पे निकलना है फटाफट से। तो कहीं भी जाओ ना उससे पहले भी काफ़ी सारी सारा घर में ध्यान देना पड़ता है और कहीं से आओ तब भी आपको घर उतना ही ज़्यादा मैनेज करना पड़ता है। तो बच्चे तो है नहीं, तो सारा कुछ मैं यहाँ पे मैनेज करके ही जाऊँगी। लंच मैंने बच्चों का बना दिया है, लाइट्स वगैरह रूम के ऑफ़ करूँगी, उसके बाद फिर मैं निकलूँगी।
तो फाइनली अभी ना हम लोग निकले हुए हैं और आज दो महीने बाद टाइम मिला है कि doctor ke paas जा रहे हैं। अब देखिए आगे क्या होता है और और भी कुछ काम है जो हमें निपटाना है। तो देखिए आगे क्या क्या काम मैं कर पाती हूँ आज। और दो महीने बाद टाइम मिला है आज कि doctor ke paas जाना है। आँख में मेरा प्रॉब्लम है तो मैंने आपको बताया था कोई वीडियो में। तो आज हम लोग आँख के ही doctor ke paas जा रहे हैं और दो महीने बाद टाइम मिला है। इतना दिन लग जाता है इनसे टाइम लेने में, पर्सनली टाइम लेने में हम मतलब मुझे इतना दिन लग जाता है। तो चलिए आगे देखते हैं वीडियो में, कंटिन्यू बने रहिएगा। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। तो चलिए।
और यहाँ पे ना आज इतना ज़्यादा ट्रैफिक था ना कि हम लोगों को ना डॉक्टर के यहाँ पहुँचने में ही करीबन लगभग दो घंटे का समय लग गया था, इतना ज़्यादा ट्रैफिक था। तो चलिए यहाँ पे फाइनली हम लोग पहुँच चुके हैं और ये लगवा रहे हैं यहाँ पे नंबर, क्योंकि हमारा पहले से तो नंबर लगा हुआ था नहीं।
तो यहाँ पे नंबर मिला है 58 और 59। अभी दो घंटे लगने वाले हैं, तब तक यहाँ पे बैठ के इंतज़ार क्या करना। चलिए कुछ और भी काम है ना वो अब हम लोग निपटा लेते हैं, क्योंकि दो घंटे टाइम लगेगा ना, तो दो घंटे फिर मैं यहाँ पे क्या करूँगी बैठे बैठे, थोड़ा और भी कुछ काम हो जाएगा।
और यहाँ पे ना जो भी हमारा काम था वो निपटा कर फिर से हम लोग रिटर्न आ चुके हैं। और अभी यहाँ पे ना नंबर चल रहा है 47, 48, अभी भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है यहाँ पे। और ये देखिए फाइनली जो हमारा ना चेकअप है वो हो चुका है। और यहाँ पे मैं आ गई हूँ चश्मे वाले दुकान पे और यहाँ पे ना चॉइस करना था मुझे चश्मा, तो मैं इनको पहन के दिखा रही थी, बट ना पहली टाइम था ना जो मैं चश्मा लगा रही थी तो बिल्कुल मतलब अजीब सा ही लग रहा था, आ, बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था और अभी भी अच्छा नहीं ही लग रहा है। और फिर यहाँ पे लेना था हमें मेडिसिन, तो फिर वो भी हमने ले लिया यहाँ पे और अब हम लोग निकल रहे हैं।
और अभी ना हम लोग निकले हैं डॉक्टर के यहाँ से, फाइनली हो गया है सारा चेकअप। इनको चश्मा नहीं लगा ना, चश्मा हमको लग गया है। और ये बड़ा गलत हुआ, हम सोच रहे थे कि इनको लगेगा चश्मा, लेकिन चश्मा लग गया मेरा। और चश्मा पहनने के बाद ना बड़ा अजीब सा लग रहा है एकदम, हाय राम। <laughs> चश्मा पहनने के बाद ना बहुत अजीब सा लग रहा है, आदत नहीं है ना इसलिए। अब देखते हैं कितना दिन अब झेलना पड़ता है इसको। हम्म पहले तो लगा है, इनको चश्मा नहीं लगा। बड़ा नाइंसाफी हो गया भाई मेरे साथ, डॉक्टर घर आए और फंस गए हम। भूख ना बहुत जोरों से लग गई है, पता नहीं क्या खाएं, कुछ खिलाएंगे कि नहीं खिलाएंगे, चलिए देखते हैं। और यहाँ इतना ट्रैफिक, इतना ट्रैफिक ना, पता नहीं माथा खराब हो गया मॉर्निंग से। हमारा खाना पीना हो गया है और अब ना घर के लिए निकलते हैं, क्योंकि ना बहुत टाइम हो गया है, दिन भर का समय लगभग लग चुका है, शाम हो चुकी है पूरी। बच्चों को ना अकेले मैं छोड़ के आई हूँ इस वजह से। तो चलिए चलते हैं अब घर।
अभी ना मैं आ चुकी हूँ, फ्रेश हो गई हूँ और उसके बाद ये ना चले गए हैं फिर से ऑफिस, मतलब किन्हीं से मिलना था तो फिर ये चले गए हैं। और अभी मैं ले रही हूँ अपनी चाय, क्योंकि ना चाय दिन भर नहीं हुआ ना तो भूख मतलब अच्छा नहीं लग रहा था मन, तो चाय अभी मैंने बनाया है जस्ट। और ये था आज का मेरा छोटा सा वीडियो। अगर वीडियो में ज़रा सा भी कुछ आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.